प्रिय दर्शकों, हम दसवीं कक्षा के गणित के कार्यक्रमों की श्रृंखला में समांतर श्रेणी पर चर्चा कर रहे हैं। हमने अपनी पिछली चर्चा में यह देखा कि जब संख्याओं को एक विशेष क्रम में लिखा जाता है तो वह एक अनुक्रम बनाती हैं और श्रेणी एक विशेष प्रकार का अनुक्रम होता है जिसमें हर अगला पद अपने पिछले पद से एक विशेष नियम द्वारा संबंधित होता है और इस नियम की सहायता से हम किसी भी पद को आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अतः हम यह कह सकते हैं कि हर श्रेणी तो एक अनुक्रम होती है, परंतु यह जरूरी नहीं कि प्रत्येक अनुक्रम एक श्रेणी हो। फिर हमने विभिन्न प्रकार की श्रेणियों के बारे में चर्चा की, जैसे समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी, हरात्मक श्रेणी इत्यादि, और हमने इनमें से समांतर श्रेणी के बारे में विस्तार से जाना। हमने यह देखा कि समांतर श्रेणी में लगातार आने वाले दो पदों के बीच में अंतर सदैव समान रहता है, जिसे हम सार्वांतर कहते हैं। समांतर श्रेणी के व्यापक पद अर्थात nवें पद को निकालने का सूत्र देखा था, जो कि इस प्रकार है। यदि समांतर श्रेणी का प्रथम पद a हो और सार्वांतर d हो तो हम an अर्थात व्यापक पद बराबर होगा a जमा n घटा एक गुणा d। an व्यापक पद को दर्शा रहा है, a प्रथम पद को दर्शा रहा है, n पदों की संख्या और d सार्वंतर को दर्शाता है। उसके बाद हमने इससे संबंधित कई प्रश्नों को हल किया। इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले हमें यह जान लेना चाहिए कि एक श्रेणी को हम किस प्रकार दर्शा सकते हैं। यदि A1, A2, A3 इत्यादि AN तक एक श्रेणी के विभिन्न पद हों तो इस श्रेणी को दर्शाने के लिए हम AR को मध्य कोष्टकों के बीच में इस प्रकार लिखेंगे, जहां R 1 से शुरू होकर n तक जाएगा, जो कि इस श्रेणी के विभिन्न पदों को दर्शाता है। यदि n एक परिमित संख्या हो तो यह एक श्रेणी जो है यह एक परिमित श्रेणी बन जाएगी, और यदि यह n एक अपरिमित संख्या हो तो यह श्रेणी एक अपरिमित श्रेणी कहलाएगी। यदि हम इस श्रेणी को इस तरह योग का निशान लगाकर लिखें तो इसे दर्शाने के लिए हम एक ग्रीक भाषा के सिग्मा निशान का प्रयोग करेंगे, जिसका अर्थ होता है विभिन्न पदों का योग। यहाँ पर A1, A2 से लेकर n तक का योग निकालना है, तो हम यहाँ पर AR को, जबकि R शुरू होता है 1 से n तक को इस प्रकार दर्शाएँगे। यह श्रेणी ना होकर अब श्रेणी बन जाएगी। हम अपनी आज की चर्चा में समांतर श्रेणी के विभिन्न पदों का योग ज्ञात करना सीखेंगे। यदि एक समांतर श्रेणी के विभिन्न पदों में प्रथम पद को ए से दर्शाया जाए, सार्वांतर को डी से दर्शाया जाए, तो द्वितीय पद ज्ञात करने के लिए ए और डी का योग ज्ञात करना होगा। तृतीय पद निकालने के लिए दोबारा द्वितीय पद में डी को जमा करेंगे और ए जमा दो डी प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार चतुर्थ पद में एक बार फिर से डी को जोड़ना होगा तो ए जमा तीन डी प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार अगर हम आगे चलते जाएं तो ए, ए जमा डी, ए जमा दो डी, ए जमा तीन डी इत्यादि एक समांतर श्रेणी प्राप्त हो जाएगी। और यदि हम इस समांतर श्रेणी के अंतिम पद को एल से दर्शाएं तो यह समांतर श्रेणी कुछ इस प्रकार बन जाएगी, ए, ए जमा डी, ए जमा दो डी इत्यादि एल तक। यह एल इस समांतर श्रेणी का अंतिम पद है। यदि अंतिम पद एल हो तो उससे पहला पद ज्ञात करने के लिए एल घटा डी और उससे भी पहला पद प्राप्त करने के लिए इस पद में से डी को दोबारा घटाना होगा, अर्थात एल घटा डी घटा डी बराबर है एल घटा दो डी। इसी प्रकार उससे पहला पद प्राप्त करने के लिए एल घटा दो डी में से फिर से डी को घटाना होगा और हमें एल घटा तीन डी मिल जाएगा। इस प्रकार पहले लिखी गई समांतर श्रेणी का को अगर हम उल्टा करके देखें तो यह इस प्रकार बन जाएगी, एल, एल घटा डी, एल घटा दो डी और इस प्रकार जो इसका दूसरा पद था अब इसका अंत से दूसरा पद बन जाएगा, जो इसका प्रथम पद ए था अब इसका अंतिम पद ए बन जाएगा। अब इन पदों का योग ज्ञात करने के लिए यदि हम इसे एस एन से प्रदर्शित करें तो एस एन बराबर होगा ए जमा ए जमा डी जमा अंत में एल घटा डी था हमारे पास और अंतिम पद एल था। अब इन सभी पदों का योग एस एन दर्शाता है। इसे निकालने के लिए हम इसे इस प्रकार दोबारा लिखते हैं, एस एन बराबर है, अब हम इसे उल्टे ढंग से लिख रहे हैं, एल को सबसे पहले उससे पहले वाले यानी एल घटा डी को दूसरे स्थान पर और इसी तरह आगे लिखते जाएं तो इसका शुरुआत का दूसरा पद अब इसके अंत से दूसरा पद बन जाएगा, यानी ए जमा डी जमा ए। अब ए इसका अंतिम पद है। इसका योग ज्ञात करने के लिए हम एस एन को अगर एस एन में जोड़ें तो यहाँ हमें एस एन जमा एस एन बराबर दो एस एन मिल जाएगा। और यदि हम इसके दाएँ पक्ष को देखें, ए को एल के साथ जोड़ने पर हमें ए जमा एल प्राप्त होगा। अगर ए जमा डी को एल घटा डी के साथ योग करें तो डी और डी तो कट जाएगा और फिर हमें ए जमा एल प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार हम आगे चलते जाएं, यहाँ पर देखें एल घटा डी को जब ए जमा डी के साथ जोड़ेंगे तो फिर से डी से डी कट जाएगा और फिर से हमें एल जमा ए अर्थात ए जमा एल प्राप्त होगा। इसी प्रकार यहाँ पर भी हमें एल जमा ए प्राप्त होगा। इस प्रकार देखें, क्योंकि हमने यहाँ पर एन पदों का योग लिखा है तो हमें कितनी बार ए जमा एल प्राप्त हुआ? हमें एन बार, हमें एन बार ए जमा एल प्राप्त हुआ। और जब हमें एन बारी ए जमा एल को जोड़ना हो तो इसका मतलब यह होता है कि हम ए जमा एल को एन से गुणा कर दें। इस प्रकार ए जमा एल, ए जमा एल इत्यादि को एन बार लिखने पर इनका योग एन गुना ए जमा एल प्राप्त हो जाएगा। जबकि हमने यहाँ देखा था कि इसके बाएँ पक्ष में हमें दो एस एन प्राप्त हुआ था। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि यह दो एस एन बराबर होगा एन गुना ए जमा एल के। इस प्रकार दो एस एन बराबर है एन गुना ए जमा एल के, जहाँ एस एन बराबर है, अगर दो को हम दाएँ पक्ष में ले आए तो यह एन भाग दो ए जमा एल मिल जाता है। यहाँ एस एन इस समांतर श्रेणी के विभिन्न पदों के योग को दर्शाता था और यहाँ एस एन का मान एन भाग दो ए जमा एल आ गया, जहाँ ए प्रथम पद है और एल अंतिम पद है। इस प्रकार हमें यह एक सूत्र प्राप्त हो जाता है जो कि एस एन एक समांतर श्रेणी के विभिन्न पदों का योग दर्शाता है। इसी संदर्भ में एक रोचक कहानी है। एक महान गणितज्ञ गॉस हुए हैं। एक दिन वे अपनी कक्षा में खेल रहे थे। अध्यापक ने उन्हें व्यस्त करने के लिए एक से सौ तक की प्राकृत संख्याओं का जोड़ ज्ञात करने को कहा। अध्यापक ने सोचा कि अब गॉस काफी देर तक व्यस्त हो जाएगा, लेकिन कुछ ही मिनटों बाद उसने देखा तो फिर से वह खेल रहा था।
अध्यापक ने दिए गए प्रश्न के हल के बारे में गौस से पूछा तो गौस ने तुरंत उत्तर दिया, पाँच हज़ार पचास। उत्तर बिल्कुल सही था। यह सुनकर अध्यापक आश्चर्यचकित रह गया। उसने उसके हल के बारे में गौस से पूछा। गौस ने उत्तर दिया, मैंने यहाँ पर एक को सौ में, दो को निन्यानवे में, तीन को अट्ठानवे में इस प्रकार जोड़ता चला गया तो मुझे हर बार 101 प्राप्त हुआ। मैंने यहाँ पर एक को सौ में, दो को निन्यानवे में, तीन को अट्ठानवे में इस प्रकार जोड़ता चला गया तो मुझे हर बार 101 प्राप्त हुआ। अब इस प्रकार मुझे 50 बार 101 मिल रहा था तो मैंने 101 को 50 से गुना किया और उत्तर निकाल लिया। इस अवधारणा का प्रयोग करके ही हमने एसएन का सूत्र प्राप्त किया है। इस प्रकार हमने जाना कि एसएन बराबर है एन भाग दो गुना ए जमा एल, जहाँ पर इसे ही लिखा जाए दूसरे शब्दों में तो यह बन जाएगा एन अर्थात पदों की संख्या भाग दो प्रथम पद जमा अंतिम पद। हमें यह पता है कि अंतिम पद अर्थात एल, अगर हम एल को दर्शाएँ ए जमा एन घटा एक गुणा डी से, जो कि इसका व्यापक पद था, हमने इसे अंतिम पद को व्यापक पद से प्रदर्शित किया था और इसका मान ऊपर यहाँ रखने पर यह बन जाएगा एस एन बराबर है एन भाग दो ए जमा एल के स्थान पर ए जमा एन घटा एक गुणा डी। इसमें ए और ए को जमा करने पर हमें दो ए प्राप्त होता है जमा एन घटा एक गुना डी। अतः हम ये कह सकते हैं कि एक समांतर श्रेणी के एन पदों का योग बराबर होगा, जहाँ पर ए प्रथम पद होगा, एन पदों की संख्या और डी सार्वंतर हो, तो एस एन अर्थात एन पदों का योग बराबर होगा एन भाग दो गुना दो ए जमा एन घटा एक गुना डी। यहाँ मैंने पहले बताया कि एस एन एन पदों का योग है, एन पदों की संख्या, ए प्रथम पद और डी सार्वंतर को दर्शाता है। इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, समांतर श्रेणी के एन पदों का योग बराबर है पदों की संख्या भाग दो गुना दो गुना प्रथम पद जमा पदों की संख्या घटा एक गुना सार्व अंतर। आइए इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को हल करने का प्रयत्न करते हैं।
श्रेणी पाँच, दो, घटा एक, घटा चार, घटा सात के पहले पचास पदों का योग ज्ञात करना है। यहाँ हम देखें तो प्रथम पद पाँच है, द्वितीय पद दो है, तृतीय पद ए तीन बराबर है घटा एक और इत्यादि। इसे सबसे पहले यह जांचना होगा कि यह एक समांतर श्रेणी है भी कि नहीं। तो इसके लिए हमें ए दो घटा ए एक निकालना होगा, जो कि बराबर है दो घटा पाँच बराबर है घटा तीन के। इसी प्रकार यदि हम ए दो को ए तीन में से घटाएं तो हमें प्राप्त होता है ए तीन घटा ए दो बराबर है घटा एक घटा दो बराबर है घटा तीन के। इसी प्रकार से हम आगे चलते जाएं तो हर बार हम यह देखते हैं कि सार्व हम यह देखते हैं कि अंतर हमें घटा तीन ही प्राप्त हो रहा है। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि यह घटा तीन सार्वांतर को दर्शाता है और यह एक समांतर श्रेणी है। अब जब हमने यह जान लिया कि यह एक समांतर श्रेणी है तो हमें इसके पहले 50 पदों का योग ज्ञात करना है। इसके लिए अभी अभी हमने सूत्र को जान लिया, एस एन बराबर है एन भाग दो गुना दो ए जमा एन घटा एक गुना डी, जिसमें ए प्रथम पद को, एन पदों की संख्या को और डी सार्वंतर को दर्शाता है। यहाँ प्रथम पद अर्थात ए बराबर है पाँच के, सार्वांतर हमने घटा तीन निकाल लिया और क्योंकि हमें पचास पदों का योग ज्ञात करना है तो n बराबर है पचास के। अब इसके अंदर हम सीधा-सीधा सूत्र भी लगा सकते हैं। इस प्रकार एस एन बराबर है एन भाग दो गुना दो ए जमा एन घटा एक गुना डी की जगह मान प्रतिस्थापित करने पर एस पचास बराबर है पचास भाग दो, दो गुना पाँच, क्योंकि ए का मान पाँच था, एन की जगह पचास रखा, घटा एक गुना डी की जगह पर घटा तीन रखा। इसे आगे निकालने पर, इसे आगे ज्ञात करने पर हमें मिलेगा पचास भाग दो पच्चीस, दो गुना पाँच दस, पचास घटा एक उनचास गुना घटा तीन। इसे आगे देखें तो यह बराबर होगा पच्चीस गुना दस घटा एक सौ सैंतालीस, जो कि बराबर है पच्चीस गुना घटा एक सौ सैंतीस, और इसे अंत में ज्ञात करें तो यह होगा घटा तीन हजार चार सौ पच्चीस। इस प्रकार समांतर श्रेणी जो हमें दी गई थी उसके पहले 50 पदों का योग घटा चार सौ पच्चीस है। आइए एक और प्रश्न को हल करते हैं। समांतर श्रेणी 18, 16, 14 इत्यादि के कितने पदों का योग शून्य होगा? अब यहाँ हमें यह पहले से ही दे रखा है कि ये एक समांतर श्रेणी है। इसका प्रथम पद 18 है, द्वितीय पद 16 है, तृतीय पद 14 और इसी प्रकार से यह समांतर श्रेणी दी गई है। पदों का योग भी दे रखा है कि यह शून्य होना चाहिए। हमें यह नहीं पता कि कितने पदों का योग शून्य होगा, वह हमें ज्ञात करना है। इसके लिए हम सीधा सीधा लिखते हैं। यहाँ हम देखें तो प्रथम पद 18 है, सार्व अंतर अर्थात डी को निकालने के लिए द्वितीय पद में से प्रथम पद को घटाएँगे या फिर तृतीय पद से द्वितीय पद भी घटा सकते हैं। तो हमें प्राप्त होता है 16 घटा 18 बराबर है घटा दो के। एस एन हमें पहले से ही शून्य दे रखा है और पदों की संख्या को हम एन मान लेते हैं जो कि हमें निकालनी है। इसका सूत्र लगाने पर एस एन बराबर है एन भाग दो दो ए, ए प्रथम पद है, जमा एन पदों की संख्या घटा एक गुना डी सार्वंतर है। अब एस एन की जगह पर जीरो रखने, अब एस एन की जगह पर शून्य रखने पर शून्य बराबर है एन भाग दो, हमें एन का मान नहीं दे रखा इसलिए हम एन की जगह पर कुछ नहीं रख सकते, गुना दो गुना ए की जगह पर 18 जमा एन घटा एक गुना डी की जगह पर घटा दो रख देते हैं क्योंकि सार्वंतर हमारा घटा दो था। अब यहाँ पर दो को बाएँ पक्ष में ले जाने पर दो गुना दो को बाएँ पक्ष में ले जाने पर शून्य गुना दो बराबर होगा शून्य के, यहाँ पर एन रह जाएगा, यहाँ दो गुना अठारह छत्तीस जमा एन घटा एक गुना घटा दो है। इसे आगे ज्ञात करने पर हमें प्राप्त होता है एन छत्तीस जमा दो अड़तीस घटा दो एन, और इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं एन गुना अड़तीस घटा दो एन बराबर है शून्य के। अब यहाँ पर आपको ज्ञात है कि एन और अड़तीस घटा दो एन का गुणनफल शून्य है, तो इसका अर्थ यह हुआ कि या तो एन शून्य होगा या फिर अड़तीस घटा दो एन को शून्य होना पड़ेगा, तभी इन दोनों का गुणनफल शून्य आएगा। अब n तो शून्य हो नहीं सकता क्योंकि n पदों की संख्या को दर्शाता है, इसीलिए अड़तीस घटा दो एन बराबर है शून्य को आगे हल करने पर हमें प्राप्त होता है n बराबर है अड़तीस भाग दो, जो कि उन्नीस होता है। इस प्रकार n अर्थात पदों की संख्या बराबर है उन्नीस के। इस प्रकार हमने यह जाना कि इस समांतर श्रेणी के 19 पदों का योग ज्ञात किया जाए तो वह हमें शून्य प्राप्त होगा। इसे और अच्छे से जानने के लिए चलिए एक और उदाहरण को देखते हैं। किसी समांतर श्रेणी का तीसरा पद यदि 25 हो और दसवां पद अगर घटा तीन हो तो हमें इसके पहले 15 पदों का योग ज्ञात करना है। अब यहाँ देखिए, हमें तीसरा पद दे रखा है 25, दसवां पद दे रखा है घटा तीन। पहले 15 पदों का योग ज्ञात करना है, परंतु हमें इसमें पहला पद भी नहीं दिया और सार्वांतर भी नहीं दे रखा, तो उसे निकालने के लिए हम अपने व्यापक पद यदि ए प्रथम पद को दर्शाता हो और डी सार्वंतर को दर्शाता हो तो ए एन अर्थात व्यापक पद बराबर होता है ए जमा एन घटा एक गुना डी के। यहाँ पर ए एन, एन में अगर हम कोई भी मान रखें तो वही पद हमें प्राप्त हो सकता है। यहाँ पे हमें तीसरा पद दे रखा है 25, तो एन की जगह पर यदि हम तीन को रखें तो हमें प्राप्त होता है ए तीन बराबर है ए जमा तीन घटा एक गुना डी। ना हमारे पास ए का मान है ना डी का मान है, इसलिए तीसरा पद हमें ए जमा दो डी प्राप्त होता है। इसी प्रकार दसवां पद हमें घटा तीन दे रखा है, इसीलिए n की जगह पर अब हम तीन न रखकर दस रखते हैं। तो देखिए ए दस बराबर है ए, ए का मान अभी तक हमारे पास नहीं है, जमा n की जगह पर दस घटा एक गुना डी अर्थात ए जमा नौ डी प्राप्त हो जाता है। अब यदि हम तृतीय पद के स्थान पर 25 को रख दें तो ए जमा दो डी बराबर हो जाएगा, तृतीय पद बराबर होगा ए जमा दो डी बराबर है 25 के, यह हमें दे रखा है, और दसवां पद ए दस बराबर है ए जमा नौ डी जो कि हमें घटा तीन दे रखा है। अब इस प्रकार आप यहाँ देखें तो यह हमें रैखिक समीकरण का एक निकाय प्राप्त होता है जिसे हल करना है और हमें ए और डी का मान ज्ञात करना है। इसे विलुप्तन विधि से हल करते हैं। इसके लिए हमें समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाना चाहिए। इसके लिए घटाने के लिए हमें समीकरण दो के चिन्हों को बदलना होगा, इसलिए यहाँ जमा का चिन्ह घटा में बदल जाएगा, यहाँ पे जमा को घटा में बदल देंगे और यहाँ घटा जमा में बदल जाएगा। ऐसा करने पर ये ए और ए आपस में कट जाएंगे और यहाँ पर दो घटा नौ यानी घटा सात डी प्राप्त होगा और यहाँ पर 25 जमा तीन बराबर 28 प्राप्त होगा। इसे आगे हल करने पर d बराबर है घटा चार के और यह d जो है सार्वंतर को दर्शाता है। अब यहाँ वापस d का मान हम किसी भी समीकरण में रख सकते हैं। D का मान पहले समीकरण में रखने पर a जमा दो d का मान घटा चार है बराबर होगा 25 के, जो कि बराबर है a घटा, जो कि बराबर है a घटा आठ बराबर है 25 के, और जो कि हम इस प्रकार हल कर सकते हैं, a बराबर है 25 जमा आठ बराबर है 33 के। इस प्रकार d अर्थात सार्व अंतर बराबर है घटा चार के, और इसका मान ऊपर किसी भी समीकरण एक में या दो में प्रतिस्थापित करने पर, हम यहाँ पर पहले में प्रतिस्थापित कर रहे हैं, तो यह a जमा दो गुना घटा चार जो कि सार्वंतर है बराबर होगा 25 के। इसे हल करने पर हमें a घटा आठ बराबर है 25 के, जो कि बराबर है आठ को दाएं पक्ष में ले जाने पर a बराबर है 25 जमा आठ बराबर है 33 के। A यहाँ पर प्रथम पद है, अर्थात प्रथम पद हुआ 33 और सार्व अंतर हुआ घटा चार। हमें यहाँ एस एन का सूत्र प्रयोग करना होगा जो कि n पदों का योग दर्शाता है। एस एन बराबर है n भाग दो गुना दो ए जमा n घटा एक गुना डी, ए की जगह पर 33 रखने पर और डी की जगह पर घटा चार रखने पर हमें पहले 15 पदों का योग ज्ञात करना है, इसलिए एस पंद्रह बराबर है पंद्रह भाग दो गुना दो गुना तैंतीस, ए की जगह पर 33 को प्रतिस्थापित करने पर, एन की जगह 15 रखने पर और डी की जगह पर घटा चार रखने पर, और इसे आगे हल करें तो हमें प्राप्त होता है पंद्रह भाग दो गुना छियासठ जमा चौदह गुना घटा चार, जो कि बराबर है पंद्रह भाग दो छियासठ घटा छप्पन, जो कि दस होगा, इसलिए पंद्रह भाग दो गुना दस बराबर है पिचहत्तर के।
इस प्रकार हमें पंद्रह पदों का योग पिचहत्तर प्राप्त होता है। कभी-कभी हमें इस प्रकार की श्रेणियां दी गई होती हैं जहां पर हमें प्रथम पद और सार्वंतर या तो नहीं दिया होता या हमें निकालना होता है। ऐसी श्रेणियों में भी हम विभिन्न पदों का योग ज्ञात कर सकते हैं। आइए इसे देखने के लिए एक उदाहरण को देखते हैं। एक से हजार तक सात के गुणजों का योग ज्ञात करो। अब यहाँ पर भी आपने देखा कि न तो हमें प्रथम पद दिया है और न ही हमें सार्वंतर दे रखा है। इसे हल करने के लिए हमें सबसे पहले सात के विभिन्न गुणजों पर विचार करना होगा। ए से शुरुआत करते हुए हमारे पास सबसे पहला सात का गुणज स्वयं सात ही होता है। उसके बाद चौदह, इक्कीस और इस प्रकार हम विभिन्न गुणज ज्ञात कर सकते हैं। इसी प्रकार हम अंत से देखें तो हमारे पास अंतिम संख्या हजार दे रखी है, जिस जो कि सात से भाग नहीं हो सकती। तो हमें सबसे पहले वह संख्या ज्ञात करनी होगी जो कि सात से भाग हो सकती हो और उसके उपरांत कोई ऐसी संख्या हजार तक न हो जो कि सात से भाग हो। तो ऐसी संख्या नौ सौ चौरानवे है जो कि सात से भाग होती है। अब हमें पहला पद भी दिया है और अंतिम पद भी दे रखा है। इसमें प्रथम पद सात है और सार्वंतर भी सात है। चौदह में से सात को घटाएं तो सात मिलेगा, इक्कीस में से चौदह को घटाएं तो भी सात मिलेगा। इस प्रकार यह एक समांतर श्रेणी है। प्रथम पद सात है और सार्वंतर भी सात है। अब हमें यहाँ पर इन सात के इन सभी गुणजों का योग ज्ञात करना है। इसे ज्ञात करने के लिए हमारे पास दो सूत्र हैं। एस एन बराबर है एन भाग दो प्रथम पद जमा अंतिम पद, और दूसरा है एस एन बराबर है एन भाग दो गुना दो एक जमा एन घटा एक गुना डी। अब यहाँ पर हमारे पास प्रथम पद भी है, अंतिम पद भी है, इसलिए हम इसमें पहले वाला सूत्र ही प्रयोग करेंगे, परंतु उसे प्रयोग करने के लिए भी हमें n का मान होना जरूरी है। उससे पहले हम इसमें पहले वाले सूत्र अर्थात एस एन बराबर है एन भाग दो गुना ए जमा एल प्रथम पद अंतिम पद, इसमें मान प्रतिस्थापित कर लेते हैं।
N की जगह कुछ नहीं दिया तो n भाग दो बराबर है सात जमा नौ सौ चौरानवे। पहला पद सात है, अंतिम पद नौ सौ चौरानवे है। यह बराबर है n भाग दो गुना a की जगह पर सात रखने पर और l की जगह पर नौ सौ चौरानवे रखने पर। इसे और हल करें तो हमें n भाग दो गुना एक हज़ार एक मिल जाता है। अब हमें यहाँ पर n का मान ज्ञात करना है। इसके लिए हम अपना व्यापक पद का सूत्र प्रयोग करेंगे। व्यापक पद बराबर है a जमा n घटा एक गुना d। इसे हल करने पर a n की जगह पर नौ सौ चौरानवे लेंगे, a की जगह पर सात, n घटा एक गुना d की जगह पर सात रखते हैं। अब सात को उभयनिष्ठ लेने पर यहाँ पर एक बचता है जमा n घटा एक, एक को एक से काटने पर हमें सात एन प्राप्त होता है। अब सात एन बराबर है नौ सौ चौरानवे के, इसलिए n बराबर होगा नौ सौ चौरानवे भाग सात जो कि बराबर है एक सौ बयालीस के। इस प्रकार एस एन, अब n की जगह पर एस एक सौ बयालीस हुआ जो कि बराबर होगा एक सौ बयालीस भाग दो गुना एक हजार एक। इसे हल करने पर हमें इकहत्तर गुना एक हजार एक अर्थात इकहत्तर हजार इकहत्तर प्राप्त होता है। इस प्रकार हमने यह जाना कि एक से हजार तक सात के 142 गुणज हैं और उनका योग इकहत्तर हजार इकहत्तर प्राप्त होता है। हमने अपनी आज की चर्चा में यह जाना कि यदि हमें अपनी श्रेणी के विभिन्न पदों को एक साथ दर्शाना हो तो हम इसे ए आर, जहां आर बराबर है एक से एन तक से दर्शाते हैं और इसे ही यदि हम योग के स्थान, योग के निशान के साथ दर्शाएं तो यह एक श्रेणी बन जाता है और इसे हम दर्शाने के लिए सिग्मा का प्रयोग करते हैं, अर्थात सिग्मा ए आर, जहां आर एक से लेकर एन तक चलता है। उसके बाद हमने यह जाना कि एक समांतर श्रेणी के एन पदों का योग, जिसे हम एस एन से दर्शाते हैं, बराबर है एन भाग दो गुना प्रथम पद जमा अंतिम पद। इसे ही हम इस प्रकार भी कह सकते हैं, समांतर श्रेणी के एन पदों का योग बराबर है एन भाग दो गुना प्रथम पद जमा अंतिम पद। और यदि हम अंतिम पद के मान को प्रतिस्थापित करें तो हमें एस एन का सूत्र प्राप्त होता है। एस एन बराबर है एन भाग दो गुना दो ए जमा एन घटा एक गुना डी। अब आप समांतर श्रेणी के विभिन्न पदों के योग से संबंधित कुछ और प्रश्नों को हल करने का प्रयत्न करें और अपनी समस्याओं के लिए हमें संपर्क करें।